बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं, welcome to my YouTube channel. हमने एजुकेशन साइकोलॉजी को स्टार्ट किया हुआ है। एजुकेशन साइकोलॉजी के स्कोप में सबसे पहले हमने पढ़नी थी लर्निंग थ्योरीज। लर्निंग थ्योरीज हमने पढ़ ली हैं। आज हमने पढ़ना है कॉग्निटिव डेवलपमेंट। कॉग्निटिव डेवलपमेंट की जब हम बात करते हैं तो सबसे पहले जो टॉपिक हमारे माइंड में आता है वो आता है जीन्स पियाजे की थ्योरी। जीन्स पियाजे की थ्योरी जो है ना, ये बिल्कुल सिंपल सी आसान सी थ्योरी है, लेकिन ये इंपॉर्टेंट बहुत ज़्यादा है। हर क्वेश्चन जो है ना इसका हर क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है और हर पेपर में इसका क्वेश्चन बनता है। मैंने कोई पेपर आज ऐसा नहीं देखा जिसमें जीन्स पियाजे को उसने स्किप किया हो। जीन पियाजे की थ्योरी बड़ी इंपॉर्टेंट है, इसके लिए इसको हम आज हम पढ़ेंगे। इसके लिए कौन कौन से क्वेश्चन आपके बन सकते हैं, चलते हैं व्हाइट बोर्ड पे, आपको मैं बता देता हूँ कि इसके कौन कौन से क्वेश्चन बन सकते हैं। सबसे पहले जो जीन्स पियाजे है, इसने कहा था जी कॉग्निटिव डेवलपमेंट जो, जो इंसान की ज़हानत है उसके चार मराहल हैं। उसके जो उसने क्या कहा था जी, उसने कहा जी चार स्टेजेस हैं इसकी। सबसे पहले उसने क्या कहा था, उसने कहा जी सबसे पहले जो स्टेज है ना इंसान के जहन के जो मरहला है, जो उसकी ज़हानत जो इम्प्रूव होती है, जो सबसे पहले होता है ज़ीरो से टू ईयर मीन की पैदाइश से लेकर पहले दो साल तक जो इंसान है उसकी जो स्टेज है, जो ज़हानत की स्टेज है, उसको हम कहते हैं जी, उसको उसने उसके उसने उसका नाम दिया था sensory motor stage. Sensory motor stage, sensory mean के सेंस से जो इंसान है, आप जो उसकी जो सिक्स सेंस है ना, देखने की हिस्सा है, उसको सुनने की हिस्सा है, खाने की हिस्सा है, चखने की हिस्सा है, ठीक है, बोलने की हिस्सा, तो वो अपनी सेंस से वो सीखता है, ठीक है जी। वो जब अब देखता है किसी चीज़ को तो वो देख के अपनी देखने की सेंस से, देखने की हिस्से वो इस चीज़ में अप, अपनी ज़हानत को इम्प्रूव करता है कि ये जो सामने नज़र आ रहा है ये मेरी वालदा है, ये मेरा वालिद है, ये मेरा दोस्त है, ये मेरा दुश्मन है। या वो अब चखने की हिस्से देखता है कि ये जो चीज़ है इसको मुझे खाना चाहिए, जब वो चीज़ को खाता है उसको अच्छी लगती है या नहीं लगती, वो सेंसरी मोटर उसकी स्टेज होती है। फर्स्ट ऑफ ऑल ये ज़ीरो से दो साल की एज तक होती है, ठीक है जी। उसके बाद कहता है जी जो दूसरी इसकी स्टेज होती है वो कहती है pre operational stage. Pre operational pre operational stage ये होती है दो से सात साल तक। दो से सात साल तक जो है वो बच्चा जो है उसकी स्टेज होती है प्री ऑपरेशनल। उसमें क्या होता है जी, उसमें बच्चा ऑपरेशन इनके कुछ काम नहीं कर सकता, वो खुद लिख पढ़ नहीं सकता। उसकी स्टेज से क्या होती है, वो सिंबल से सीखता है, सिंबल्स वगैरह से। जैसे आपने देखा होगा जब प्राइमरी क्लासेस में हम बच्चों को पढ़ाते हैं तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, उनका जो कायदा होता है बच्चे को जो बुक कुछ और ए फॉर एप्पल, एप्पल का साथ उसके एप्पल की उसका सिंबल भी बता जी उसमें बना के दिखाते हैं, ठीक है। सी फॉर चेयर पढ़ाना तो हम चेयर की साथ पिक्चर भी बना के देते हैं, ठीक है। तो वो क्या होता है जी, उसके प्री ऑपरेशनल स्टेज होती है, उसमें क्या कहते हैं वो सिंबल्स वगैरह से, ऑब्जेक्ट के सिंबल से सीखता है, ठीक है जी। और ईगोसेंट्रिक वगैरह जो है ना उसमें, उसमें जो है ना जो बच्चा जो उसको खुद सही लगता है सिर्फ वही, वो ईगोसेंट्रिक स्टेज उसकी होती है, ठीक है जी।
उसमें कंजर्वेशन की जो है ना वो चीज़ नहीं होती कि जो ठीक है, जो जो है ना रवायत के मुताबिक चल रही है, वो कहता है जी नहीं जो मैं देखता हूँ जो मैं कहता हूँ वो ठीक है। उसके बाद उसके जो स्टेज नंबर थ्री है ना, थर्ड स्टेज होती है concrete operational stage. Concrete operational stage, concrete operation, concrete वो चीज़ उसको कहते हैं जिसको हम टच कर सकते हैं, देख सकते हैं, पकड़ सकते हैं। तो कंक्रीट ऑपरेशन चीज़ के बच्चा जो है ना सात से ग्यारह साल, सात से ग्यारह साल की एज में जाके वो लॉजिकल ऑपरेशन वगैरह पे और जो कंक्रीट चीज़ें होती हैं उसके हवाले से उनको पकड़ के उनके मुतालिक इंफॉर्मेशन गैदर करता है, उनको देखता है, उनको समझने की कोशिश करता है। उसका जो फोर्थ स्टेज होती है ना, फोर्थ होती है formal operational stage. Formal operational stage, formal operational stage होती है जहाँ पे बच्चा जो है ना एब्स्ट्रैक्ट चीज़ों को देखता है, हिपोथेटिकल मफरूज़ात पे वगैरह पे, मीन के जो चीज़ें सामने नज़र नहीं भी आ रही, ठीक है, वो उनको भी मफरूज़े पे उसको जो है ना जस्ट जो है उसको एब्स्ट्रैक्ट चीज़ों पे उसको सीखने की कोशिश करता है, जस्ट फार्मूलाज वगैरह के मैथमेटिक्स के हवाले से चीज़ें वो सीखने की कोशिश करता है। तो ये होती है जी फार्मल ऑपरेशनल, इसको कहते हैं ग्यारह साल से आगे की उम्र सारी, ठीक है जी। तो पहली स्टेज ज़ीरो से दो साल, दूसरी दो से सात साल, तीसरी से सात से ग्यारह साल और चौथी ग्यारह साल से अब वो सारी उसकी क्या होती है जी फार्मल ऑपरेशन स्टेज होती है। और फार्मल ऑपरेशन स्टेज और उसमें वो, वो कुछ चीज़ों हिपोथेटिकल चीज़ों से, एब्स्ट्रैक्ट चीज़ों से वो सीखता है। ये उसके चार स्टेजेज होती हैं। उसके बाद वो उसने जो जो जीन पियाजे ने कहा था, उसने कहा था जी जो चीज़ें जो बच्चा कोई भी चीज़ नई इन्फॉर्मेशन लेता है ना उसको अपने दिमाग में डालने की कोशिश करता है, ठीक है जी। जो चीज़ें उसके दिमाग में न्यू चीज़ें फिट हो जाती है ना उसको कहते हैं जी एसिमिलेशन। एसिमिलेशन, एसिमिलेशन, नई चीज़ें, नया नॉलेज बच्चे के माइंड में आता है, वो फिट होता जाता है उसके माइंड, उसको एसिमिलेशन कहते हैं। और एक दूसरा आता है अकोमोडेशन, ऐसा नॉलेज, ऐसी चीज़ जो बच्चे के दिमाग में फिट नहीं होती उसको फिट करने की कोशिश करता है, वो उसको उसका दिमाग उसको एक्सेप्ट नहीं करता, वो कहता है ये चीज़ें ठीक नहीं है, लेकिन फिर भी उसको फिट करने की कोशिश करता है, उसको कहते हैं अकोमोडेशन। क्या कहते हैं जी अकोमोडेशन मीन्स उसको जगह देता है, अपने दिमाग में उनको जगह देता है, ठीक है जी। और उसके बाद इस जो जीन पियाजे ने कहा था, ये जो स्टेजेज है ना, चार स्टेजेज है, ये यूनिवर्सल स्टेजेज है, मीन के दुनिया के हर कोने में यही स्टेज है कि जो बच्चा सबसे पहले उसकी स्टेज होगी वो जो वो सेंसरी मोटर से सीखेगा, उसके बाद प्री ऑपरेशनल होगी, उसके बाद उसकी जो होगी वो कंक्रीट होगी, उसके बाद उसकी फार्मल ऑपरेशनल होगी। उसने कहा था ये ये यूनिवर्सल है और उसमें तो थोड़ा सा उम्र का थोड़ा बहुत जो है ना आगे पीछे हो सकता है, ठीक है। या कुछ कुछ इलाके ऐसे होंगे जिसमें जो सेंसरी मोटर होगी ज़ीरो से डेढ़ साल तक चलेगी या ज़ीरो से तीन साल तक चलेगी, या इसमें जो है ना एज का थोड़ा बहुत फ़र्क आ सकता है, लेकिन जो स्टेजेज जो है ना ये इनकी तरतीब यही रहती है, ठीक है जी। उसके बाद उसने कहा था कि कॉग्निटिव डेवलपमेंट जो है ना ये इंसान की एक्टिव है, ये जो जो एक्टिव ये एक एक्टिविटी है और इसमें जो इंसान है इन्वायरमेंट से, अपने इन्वायरमेंट के साथ इंटरेक्शन के साथ सीखता है। और जो दूसरे हैं जिन्होंने पियाजे की थ्योरी पे कुछ जो साइंटिस्ट जो कुछ एजुकेशनिस्ट उन्होंने इस पर में किया था, उसने कहा था जी ये यूनिवर्सल नहीं हो सकती क्योंकि हर इलाके की सकाफ़त अपनी अपनी होती है, हर इलाके की सकाफ़त के मुताबिक ये जो है, ये जो इसकी स्टेजेज हैं वो आगे पीछे हो सकती हैं। ठीक है जी, समझ आ गई है। तो ये चार पांच पॉइंट से पियाजे की थ्योरी के हवाले से अगर आपको समझ आ गई है तो आप ये क्वेश्चन सारे के सारे खुद सॉल्व कर लेंगे। पहले आप क्वेश्चन को सॉल्व कीजिएगा, फिर जहाँ पे आपको समझ ना आए तो आप फिर ऊपर जो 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 ऊपर मैंने सारा टॉपिक लिखा है इस टॉपिक को पढ़ेंगे तो आपको समझ आ जाएगी। तो सबसे पहले कहते हैं which psychologist is known for theory of cognitive development with stage like sensory motor, pre operational, concrete operational, formal operational. तो ये कौन, ये किसकी स्टेजेज हैं? जीन पियाजे की स्टेजेज हैं। क्वेश्चन नंबर टू है जी, at which stage of Piaget's theory does object permanence develop? Object permanence जो है ना वो सेंसरी मोटर में सबसे पहले स्टार्ट पे जो है ना ऑब्जेक्ट परमानेंस जो है ना वो बच्चे के माइंड में आना शुरू होता है। क्वेश्चन नंबर थ्री है जी, which stage of Piaget theory is characterized by the inability to understand conversation task. जो कन्वर्सेशन टास्क है ना उसको उसको बच्चा समझने की कोशिश करता है लेकिन समझ नहीं सकता, वो प्री ऑपरेशनल होती है, प्री ऑपरेशनल। ठीक है जी। क्वेश्चन नंबर फोर है, what is the process by which new experience are interpreted using existing schema. तो जो न्यू एक्सपीरियंस है ना वो जो नई इन्फॉर्मेशन है वो बच्चा अपने दिमाग में फिट करता है, वो हमारी एसिमिलेशन होती है। क्वेश्चन नंबर फाइव है, when a child adjust their existing schema to incorporate with new information is called. जब वो किसी चीज़ों को जो इनकॉर्पोरेट होती हैं जिसके जो इसके साथ माइंड के साथ मैच नहीं कर रही होती उनको कहते हैं अकोमोडेशन। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, which of Piaget stages is characterized by logical thinking and conversation skill. Logical thinking में जब करता है कन्वर्सेशन स्किल वगैरह उसमें डेवलप होती है वो हमारी कंक्रीट ऑपरेशनल होती है। ठीक है जी। Question number seven, abstract reasoning and hypothetical thinking are feature of which Piaget stage. Hypothetical और एब्स्ट्रैक्ट रीजनिंग जो है वो उसकी फॉर्मल जो होती है, formal operational. Question number eight है, what is the term for one when a child thinking is self centred and they can not understand another person perspective. जब बच्चा दूसरे बंदे की पर्सपेक्टिव को अंडरस्टैंड नहीं करता, वो कहता है जो मैं कहता हूँ वही ठीक है, उसकी ईगो सेंट्रिज्म होता है। क्वेश्चन नंबर नाइन है, Piaget's theory emphasize that children actively construct the understanding of the world through. कहता है जी पियाजे कहता है जी जो जो बच्चा है वो किससे नॉलेज हासिल करता है, अंडरस्टैंडिंग करता है, वो कहता है इंटरेक्शन विद इन्वायरमेंट, अपने इन्वायरमेंट से इंटरेक्शन के साथ वो सीखता है। तो process of achieving a balance between assimilation and accommodation is known as. जो असिमिलेशन है जो जिस जो उनसी चीज़ों को बच्चा एक्सेप्ट करता है और अकोमोडेशन वो जिनको एक्सेप्ट नहीं करता उसको हम कहते हैं इक्विलिब्रेशन, इक्विलिब्रेशन, इक्विलिब्रेशन। ये दस क्वेश्चन मैंने आपके साथ डिस्कस किए हैं, बाकी ये आप पढ़ लीजिए, इनके नीचे आंसर भी लिखे हुए हैं, बिल्कुल आसान आसान क्वेश्चन है। पहले क्वेश्चन कीजिएगा, उसके बाद क्वेश्चन जहाँ पे आपको समझ ना आएगी वहाँ पे ऊपर आप इसको पढ़ेंगे तो आपको इंशाअल्लाह ताला पियाजे की थ्योरी है वो सारी की सारी समझ आ जाएगी। थैंक यू सो मच, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, अल्लाह हाफिज़।